हेलो गाइस, तो कैसे हैं? तो आज हम इस वीडियो में इस अध्याय को पढ़ने वाले हैं। हिंदी का अध्याय है अपना आत्मकथ्य, जिसके रचयिता हैं jaisankar Prasad जी। जो यहाँ पर ये आत्मकथ्य नामक कविता है, इसको अपने jaisankar Prasad जी ने लिखा है। इसे सन 1932 में हंस नामक पत्रिका के आत्मकथा में छापा गया था और उनके लेखक के मित्रों ने उनसे आत्मकथा लिखने का निवेदन किया था। ठीक है, तभी उन्होंने jaisankar Prasad जी ने यह कविता लिखी थी आत्मकथ्य। और मैं आपको बता दूं, इसके आत्मकथ्य के रचयिता jaisankar Prasad जी, उनका जीवन परिचय आप स्वयं पढ़ लेना, ऊपर दिया हुआ है। ठीक है, जैसे कि jaisankar Prasad एक छायावाद कवि हैं और उनका जन्म अठारह सौ नवासी में वाराणसी में हुआ था। उन्नीस सौ सैंतीस में उनका निधन हो गया था। और ये कुछ मेन मेन पॉइंट है और उनकी जो रचनाएं, भाषा शैली आप खुद पढ़ लेना। ठीक है, एन सी ई आर टी में दिया हुआ है, ऊपर ही दिया हुआ है। हम तो सिर्फ उनकी लिखी हुई कविता आत्मकथ्य को पढ़ने वाले हैं, एकदम एन सी ई आर टी की लाइन बाई लाइन और एक एक वर्ड का अर्थ समझते हुए। जैसे यहाँ पर लिखा है मधुप, ये यहाँ पर ये मधुप वर्ड लिखा हुआ है, इसका अर्थ होता है भंवरा। और यहाँ पर लिखा हुआ है वर्ड घनी, क्या लिखा हुआ है? घनी, तो इसका अर्थ होता है बहुत अधिक। ऐसे ही हम एक एक वर्ड का अर्थ समझते हुए पढ़ेंगे बढ़िया आराम से, और फिर हम एन सी ई आर टी की लाइन का भी एक्सप्लेनेशन करेंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। मधुप गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी ये अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी। अब यहाँ पर मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि मधुप का अर्थ क्या, भंवरा, और यहाँ पर मैंने बताया था घनी, घनी का अर्थ होता है बहुत अधिक। ठीक है, और I hope आपको गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी या मुरझाकर गिर रही पत्तियां पत्ती, इनका तो अर्थ आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो आप कमेंट कर दें, मैं उनका अर्थ बता दूंगा। ठीक है, अब यहाँ पर अपने jaisankar Prasad जी कह रहे हैं कि मधुप गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी ये अपनी, मतलब कवि यानी कि अपने jaisankar Prasad मन रूपी भुमरा गुनगुन करते हुए कहते हैं, अरे मैं अपनी कौन सी जीवन गाथा कहूँ, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी, आज घनी कि मेरे सामने एक पर एक ना जाने कितनी सारी पत्तियां मुरझाकर गिर रही हैं। मतलब इसका आशा यह हुआ कि कवि कहना चाहते हैं कि मैंने एक पर एक, एक पर एक कष्ट देखे हैं, दुख देखे हैं, निराशाएं झेली हैं और मैंने सपनों को मरते हुए देखा है। फिर आगे क्या कह रहे हैं कवि, इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास, ये लो करते ही रहते हैं व्यंग्यमलिन उपहास। अब यहाँ पर देखो, पहले यहाँ पर लिखा हुआ है गंभीर, क्या लिखा हुआ है? गंभीर। तो इस गंभीर का अर्थ होता है गहरा।
अब यहाँ पर लिखा हुआ है अनंत नीलिमा। क्या लिखा हुआ है? अनंत नीलिमा। तो इसका अर्थ होता है विशाल नीला आकाश। अब यहाँ पर लिखा है असंख्य, तो असंख्य का अर्थ होता है बहुत अधिक। और यहाँ पर लिखा हुआ है जीवन इतिहास। क्या लिखा हुआ है? जीवन इतिहास। इसका अर्थ होता है जीवन की कहानी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है व्यंग मलिन। अब आपको इसका अर्थ पता है व्यंग मलिन? नहीं पता है ना, तो आप अपने फेयर वर्क में या कहीं रफ वर्क में आप पीछे इसका मीनिंग लिख लें, व्यंग मलिन। तो इसका अर्थ क्या होता है? बुराई के कारण बिगड़ा हुआ। व्यंग मलिन का अर्थ होता है बुराई के कारण बिगड़ा हुआ। अब यहाँ पर लिखा हुआ है उपहास। तो उपहास का अर्थ क्या होता है? अब एक तरफ उपहास डाल, अब उसका अर्थ, उपहास का अर्थ होता है निंदा या फिर मजाक। उपहास का अर्थ हम कह सकते हैं कि हंसी उड़ाना। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक यदि आप इनके अर्थ आप वर्क में लिख लोगे तो आपको फिर दोबारा एक्सप्लेनेशन करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर कवि क्या कह रहे हैं कि इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास, ये लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास। कि इस गहरे नीले आकाश में, इस गहरे नीले आकाश में अनगिनत लोगों ने अपने जीवन के इतिहास लिखे हैं, अपने जीवन के इतिहास लिखे अनगिनत। उन्हें पढ़कर ऐसा प्रतीत होता है कि मानो कि मानो वे स्वयं अपनी बुराइयां, स्वयं वे अपनी बुराइयां करके अपने जीवन पर कटाक्ष कर रहे हो या अपना मजाक उड़ा रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है, अब अगली पंक्ति देखते हैं। तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीति। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है दुर्बलता। दुर्बलता को शायद आपको पता होगा, दुर्बलता का अर्थ है कमजोरी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है गागर। क्या लिखा हुआ है? गागर। तो यहाँ पर यह गागर लिखा हुआ है ना, इसका होता है जीवन रूपी गड़ा। और यहाँ पर लिखा हुआ है रीति। क्या लिखा हुआ है? रीति। इसका अर्थ होता है खाली। क्या अर्थ होता है? खाली, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इसका अर्थ क्या होता है। अब इस लाइन का अर्थ समझते हैं। क्या लिखा हुआ कि तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीति। कि कवि अपने मित्रों से पूछता है, अपने मित्रों से पूछता है, हे मित्र या मित्रों, ऐसा देखने पर भी क्या तुम चाहते हो कि मैं अपनी दुर्बलताएं कह डालूं? कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम्हें मेरे जीवन की खाली गागर देखकर बहुत सुख मिलेगा। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा यहाँ तक अर्थ। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। से रिक्वेस्ट है मेरी कि आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, आपका क्या जाता है, एक आध सब्सक्राइब भाई का बढ़ जाएगा तो। चलिए छोड़िए, अब यहाँ पर सीबीएसई 2012 में क्वेश्चन पूछा हुआ था कि कविता में मधुप किसे कहा गया है, वह गुनगुनाकर क्या कर रहा है। ठीक है, ये सीबीएसई 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था इन्हीं पंक्ति में से। ठीक है, तो इसका अर्थ क्या होगा आप कमेंट में जरूर लिखें कि कविता में मधुप किसे कहा गया था, बताइए। कविता में मधुप कवि का अंत मरण को कहा गया था और वह गुनगुनाकर क्या कह रहा था, वह गुनगुनाकर अपनी आप पर बीती हुई कथा सुना रहा था। ठीक है, यहाँ पर ऊपर वाली लाइन में पड़ा हुआ था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपनी भरने वाले। अब यहाँ पर I hope आपको इनका सबका अर्थ तो पता ही होगा कि यहाँ पर क्या लिखा। किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपनी भरने वाले। यहाँ पर अपन jaisankar Prasad जी आत्मकथा लिखने का आग्रह करने वाले मित्रों से कहते हैं कि किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस लो अपनी भरने वाले। मतलब अपने मित्रों से कहते हैं या कहता है कवि, मुझे भय है कि मेरी आत्मकथा में तुम मेरी खाली गागर देखो तो कहीं स्वयं को दोषी ना समझने लगो। कभी तुम मेरे कटु अनुभवों को सुनकर यह ना समझने लगो कि तुम ही मेरे जीवन को खाली करने वाले हो, तुम ही ने मेरे जीवन का रस चुराया है और मुझे हीन बना दिया है। ठीक है, अब आगे की लाइन पढ़ते। यह विडंबना, क्या लिखा हुआ है, यह विडंबना अरि सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवचन औरों की दिखलाऊं मैं। अब यहाँ पर एक वर्ड आया विडंबना, क्या अर्थ आया विडंबना, तो इसका अर्थ होता है दुर्भाग्य। इसका क्या अर्थ होता है दुर्भाग्य। और I hope आपको इनका सबका अर्थ पता होगा। यहाँ पर ये भी लिखा प्रवचना, ये एक वर्ड आपको नहीं आता होगा इसका अर्थ, I hope समझ सकते। प्रवचना का अर्थ होता है धोखा, क्या अर्थ होता है धोखा। और तो सबको आपको पता ही होगा। ठीक है, मैंने इन दोनों का जस्ट हवाले बताया कि विडंबना का अर्थ होता है दुर्भाग्य और प्रवचना का अर्थ होता है धोखा। अब इस लाइन में कवि अपने स्वाभाविक और सरलता को संबोधित करते हुए कहता है कि यह विडंबना अरे सरलते तेरी हंसी उड़बा उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवचना और की दिखलाऊं मैं।
हे मेरी स्वाभाविक सरलता, यदि मैं तेरी हंसी उड़ाऊं तो यह मेरा दुर्भाग्य होगा। माना कि मेरी सरलता ही मेरे अनेक कष्टों का कारण है, फिर भी मैं उसका अपमान नहीं, मैं अपमान नहीं कराना चाहता। मैं अपनी आत्मकथा में अपनी भूलों गिनवाऊं या औरों के छल कपट की कहानियां सुनाऊं, यह मैं नहीं चाहता। अब नेक्स्ट लाइन पढ़ती, उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, अरे खिलखिलाकर खिलखिलाकर हंसते होने वाली उन बातों की। अब यहाँ पर देखो लिखा हुआ है उज्जवल, क्या लिखा हुआ है? उज्जवल। इसका अर्थ होता है उजली या सुख से भरी हुई। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, अरे खिलखिलाकर हंसते होने वाली उन बातों की। और यहाँ पर मेरे जीवन में, यानी कि अपने jaisankar Prasad जी के जीवन में जो प्रेम की मधुर चांदनी रातें आई हैं, उन रातों में मैंने जो प्रेम के उज्जवल क्षण जिए हैं, उनके बारे में सबको कैसे बताऊं, क्यों बताऊं, वे तो मेरी निजी अनुभूतियां हैं। मैंने अपनी प्रेमिका के साथ खिलखिलाकर और हंस हंसकर जो बातें की हैं उन्हें आत्मकथा में कैसे लिखूं? वे बातें मेरे निजी जीवन की पूंजी हैं, उन्हें समाज में बांटने की कोई आवश्यकता नहीं है। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया हो। अब तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अभी कर लें, अभी की अभी ही सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो कोने में शायद यहाँ पर कितने देखो 97%, 98% ये अनसब्सक्राइब हैं, जो उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो वीडियो देख रहे हैं इतने लोग, और जो सब्सक्राइब कर रहे हैं वो बस इतने ही हैं, समझ रहे हैं ना। तो सब्सक्राइब करना कितना इंपॉर्टेंट है, वीडियो देख जाते हैं ओनली ओनली, ठीक है। थोड़ा सब्सक्राइब कर दो, एक दो से भाई का भला हो जाएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ मिला कहाँ हुआ है सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्किया कर जो भाग गया। अब यहाँ पर स्वप्न तो आपको पता ही होगा, स्वप्न का अर्थ होता है सपना, आलिंगन इसका अर्थ नहीं पता होगा शायद। इसका अर्थ होता है आलिंगन का मतलब होता है गले लगाना, और मुस्किया, मुस्किया का अर्थ होता है मुस्कुराकर। क्या अर्थ होता है इसका? मुस्कुराकर। तो अब यहाँ पर कवि अपनी आत्मकथा सुनाते हुए कहते हैं कि मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्किया कर जो भाग गया।
अब यहाँ पर मैंने बताया कि जो अपने jaisankar Prasad जी हैं आत्मकथा सुनाते हुए कहते हैं कि जिन सुखों के सपने देख देख कर मैं जाग जाता था वे मुझे कभी मिल नहीं पाई। मैं जिस भी प्रिय का आलिंगन करने के लिए बाहें आगे बढ़ाता हूँ वह प्रिय मुस्कुराकर भाग जा भाग जाता है या भाग जाता रहा है। मेरी कामनाएं कभी सफल नहीं हो पाई हैं। जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागिनी उषा लेती थी निजी सुहाग मधुमाया में। यहाँ पर मैं इनका अर्थ बता दूं, यहाँ पर यहाँ पर लिखा अरुण का मतलब होता है लाल, लाल लाल। अरुण का मतलब होता है यहाँ पर लाल, और कपोल का अर्थ है गाल, कपोल का अर्थ होता है गाल, ठीक है। कपोल का यहाँ पर क्या अर्थ होता है? गाल। और यहाँ पर लिखा हुआ मतवाली, और मतवाली का अर्थ है मस्त, छाया, छाया का अर्थ है शोभा, अनुरागिनी, अनुरागिनी का अर्थ है प्रेम करने वाली, ऊषा, ऊषा का अर्थ है सवेरा, निज, निज का अर्थ होता है अपना, सुहाग, सुहाग का अर्थ है सुगंध, सुगंध इत्र, मधुमाया, मधुमाया का अर्थ है मधुर या मोहकता है, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागिनी उषा लेती थी निजी सुहाग मधुमाया में। मेरी प्रेमिका के लाल लाल गाल इतने मतवाले और सुंदर थे कि प्रेममय उषा भी अपनी सुगंधित मधुर लालिमा उसी से उधार लिया करती थी। आशा यह है कि मेरी प्रेमिका के लाल कपोल उषा कालीन लालिमा से भी मनोरम थी, मनोरम थी। अब उसकी स्मृति पाथे बनी है थके पाते की पंथा की, सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्या मेरी कंता की। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है स्मृति। क्या लिखा हुआ है? स्मृति। तो इसका अर्थ होता है यादें। और यहाँ पर लिखा हुआ है पाथेय। क्या लिखा हुआ है? पाथेय मतलब रास्ते का भोजन या सहारा या बोल सकते संबल। और यहाँ पर लिखा हुआ है पाथिक। पाथिक का अर्थ होता है यात्री। यहाँ पर लिखा हुआ है पंथा। पंथा का अर्थ होता है रास्ता या राह। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? सीवन। सीवन का सीवन का अर्थ क्या होता है? सिया हुआ, सिया हुआ। और यहाँ पर लिखा हुआ है कंथा। कंथा का अर्थ होता है गुदड़ी या अंतर्मर्म।
आज उसी प्रेमी या प्रेमिका की यादें ही मुझे थकित यात्री के लिए संबल बनी हुई हैं, संबल बनी हुई हैं। उन्हीं के सहारे मेरा जीवन चल रहा है। तो यह मित्र, क्या तुम मेरी उन यादों को उधेड़ उधेड़ कर उनके भीतर झांकना चाहते हो? क्या मेरी आत्मकथा पढ़कर मेरे भूले हुए दर्द को फिर से जगाना चाहते हो? मेरी फटी हुई जिंदगी को तार तार करके देखना चाहते हो? I hope आपको यहाँ तक एक्सप्लेनेशन कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। और हाँ, लेखक का नाम कमेंट में जरूर लिखें, सभी लोग लेखक का नाम कमेंट में जरूर लिखें। फास्ट फास्ट। यहाँ पर देखो अब क्या लिखा हुआ है कि छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूँ, क्या यह अच्छी नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ। अब यहाँ पर I hope इन सब का तो अर्थ आपको पता ही होगा, ठीक है। छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूँ, क्या यह अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ। अपने jaisankar Prasad जी कहते हैं, मेरा जीवन बहुत सामान्य सा है, मैं तुच्छ सा मनुष्य हूँ, मैं अपने साधारण जीवन की बड़ी बड़ी यश गाथाएं कैसे लिखूं। इससे तो अच्छा ही यही है कि मैं औरों की गाथाएं सुनता रहूं, अपने बारे में मौन रहूं। सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, अभी समय भी नहीं थकी सोई है मेरी मौन व्यथा। अब यहाँ पर आत्मकथा तो इसका अर्थ आप समझ रहे होगे कि जो यहाँ पर आत्मकथा का अर्थ क्या होता है, अपनी कहानी या स्वयं लिखना, आत्म अपनी कहानी को स्वयं लिखना, उसी को हम आत्मकथा कहते हैं। और मौन व्यथा, मौन व्यथा होती है चुपचाप सोए पड़े दुख, चुपचाप सोए पड़े दुख। यहाँ पर कवि मित्रों को संबोधित करते हुए कहता है कि सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, अभी भी समय नहीं थकी सोई मेरी मौन व्यथा। कवि मित्रों को संबोधित करते हुए कहता है कि भला तुम मेरी भोली भाली सीधी सादी आत्मकथा को सुनकर क्या अपने अनु क्या करोगे, भला तुम मेरी भोली भाली सीधी सादी आत्मकथा को सुनकर क्या करोगे, उसमें तुम्हारे काम की कोई बात नहीं है और अभी मैंने ऐसी कोई महानता भी अर्जित नहीं की है कि जिसके बारे में अपने अनुभव लिखूं। एक बात और है, मेरे जीवन के सारे दुख दर्द अभाव अब शांत हैं, इसलिए मेरे मन में कुछ भी लिखने का उमंग नहीं है। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अ, एक सीबीएसई का 2008 में एक सवाल पूछा हुआ था, क्वेश्चन पूछा हुआ हिंदी में से, मैंने आ, बताया नहीं था वाल थोड़ी देर पहले, यहाँ पर स्वप्न की बात की थी हमने, वहाँ पर पूछा हुआ था कि कवि कैसा स्वप्न देखकर जाग गया था, ये सीबीएसई 2008 में पूछा हुआ था। स्वप्न वाली बात यहाँ पर हुई थी। मिला कहाँ हुआ है सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया। कवि कैसा स्वप्न देखकर जाग गया था, बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर कवि अपनी पत्नी या प्रेमिका के साथ प्रेम का स्वप्न देखकर जाग गया था। देख लो क्या छोटू सा सवाल पूछा हुआ था सीबीएसई ने 2008 में, समझ रहे हो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और मैं क्या आपको और बताऊं, इसी एक और बता देता हूं इम्पोर्टेंट बढ़िया, 2008 का ये सीबीएसई का ही है। कवि आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहता था, ये पूछा हुआ था एक और 2008 में सीबीएसई ने प्रीसियस क्लास के हैं। और अथवा में भी है कि कवि jaisankar Prasad ने आत्मकथा ना लिखने के कौन-कौन से कारण गिनाए। कवि आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहता था, ये सीबीएसई ने 2008 में पूछा हुआ था। एक और पूछा हुआ था सीबीएसई 2008 में कि स्मृति को पाथेय बनाने से कवि क्या क्या आशय है, ये पूछा हुआ है 2008 में ऐसे सवाल पूछे हुए। आ, मैं लेके आऊँगा एक, आप जब अपनी एग्जाम सीरीज चलेगी तब मैं प्रीसियस क्वेश्चन पेपर लेके आऊँगा 2008 के, 9 के, 6 के, 5 के, 2012, 15, 20, 21, 24 तक के लाऊंगा एक दिन, ठीक है। तब तक के लिए आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। आपको ये एक्सप्लेनेशन आत्मकथ्य कैसा समझ में आया कमेंट में जरूर बताएं, ठीक है। और अपने दोस्तों को शेयर कर दें, यार भाई देख ले ये भैया है रामू भैया बहुत बहुत अच्छे एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं यहाँ।
रचयिता है jaisankar Prasad, ठीक है। ये आत्मकथ्य jaisankar Prasad द्वारा रचित है। ये एक सन 1932 में हंस नामक पत्रिका के आत्मकथा में छापा गया था और लेखक के मित्रों ने उनसे आत्मकथा लिखने का निवेदन किया था, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। आज हम इस वीडियो में।